हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं INFORMATIONAL CLASSES। आज हम लोग इसमें बात करने वाले हैं भौतिकी यानी फिजिक्स के महत्वपूर्ण सवाल को डिस्कस करने वाले हैं और 50 सवाल को डिस्कस करने वाले हैं जो STET के एग्जाम में पूछा जा सकता है। सेट नंबर 5 है, अभी तक 1 से 4 तक का नहीं देखें, जरूर देख लीजिएगा। चलिए बिना देर के आगे बढ़ते हैं। एक नंबर सवाल देखते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एक नंबर सवाल दिया गया है कि एकीकृत परिपथ में प्रयुक्त अर्धचालक चिप निम्न की बनी होती है, यानी किसकी बनी होती है? तो किसकी बनी होती है? तो सिलिकॉन की। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, दो नंबर सवाल देखते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है कि परिवर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? तो यानी रेक्टिफायर कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और तीन नंबर सवाल देखते हैं। यहाँ पे दिया गया कि अस्थायी चुंबक बनाए जाते हैं, किसके बनाए जाते हैं? तो क्या हो जाएगा इसका, यानी इस्पात के। तो ऑप्शन नंबर यानी बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए चार नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया कि चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है, क्या होता है? तो यानी गौस होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए पाँच नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित रहती है वह होती है, क्या होती है, यानी कौन सी ऊर्जा होती है? तो क्या हो जाएगा, यानी तो रासायनिक ऊर्जा। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और सिक्स नंबर सवाल देखते हैं। और यहाँ पे दिया गया है कि बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए प्रयुक्त साधन है, तो क्या लगाकर बदला जा सकता है? तो यानी क्या हो जाएगा, रेगुलेटर। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, सात नंबर सवाल देखते हैं। दिया कि फैराडे का नियम किस प्रक्रिया से संबंधित है? तो किस प्रक्रिया से संबंधित है? तो यानी आप देख सकते हैं इलेक्ट्रोलाइसिस। तो ऑप्शन नंबर यानी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आठ नंबर सवाल देखते हैं। निम्न में कौन विद्युत अचुंबकीय है? यहाँ पे अचुंबकीय पूछा जा रहा है, तो यानी तांबा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे हम लोग नौ नंबर सवाल देखते हैं। दिया कि चुंबकीय यामतौर और भौगोलिक यामतौर के बीच कौन कहते हैं, क्या कहते हैं यहाँ पे? अब तो क्या हो जाएगा, चुंबकीय दिक्पात। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दस नंबर सवाल देख लेते हैं। दिया गया कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकृति में अनुचुंबकीय है? तो कौन है जो अनुचुंबकीय? तो ऑक्सीजन। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए ग्यारह नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन एक अचुंबकीय पदार्थ है? तो किसे माना जाता है अचुंबकीय पदार्थ? तो पीतल को। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं बारह नंबर सवाल दिया है कि भौतिकी में चतुर्थ आयाम का परिचय किसने दिया था? तो किसने दिया था? तो आइंस्टाइन ने। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए रडार का आविष्कारक कौन था? रडार जो होता है उसका आविष्कारक कौन था? तो क्या हो जाएगा, यानी रॉबर्ट वाटसन। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए चौदह नंबर सवाल देखते हैं, पोजिट्रॉन की खोज किसने किया था? तो किसने किया था? तो एडरसन। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे पंद्रह नंबर सवाल देखते हैं, आप भी देखेंगे और बताएंगे चुंबकीय किस तरह संकेत करती है, यानी किस तरफ संकेत करती है? तो उत्तर के दिशा में। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सोलह नंबर सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ चुंबकीय है? यहाँ पे चुंबकीय पूछा जा रहा है तो निकेल। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सत्रह नंबर सवाल देखते हैं, विद्युत मोटर किस सिद्धांत के अनुसार कार्य करती है? कौन सा सिद्धांत के अनुसार में कार्य करती है? तो फैराडे के नियम के अनुसार ये कार्य करती है। चलिए अठारह नंबर सवाल देखते हैं, यहाँ पे दिया गया है कि विद्युत चुंबक बनाने के लिए समांतर किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो लोहा का। चलिए यहाँ पे हम लोग उन्नीस नंबर सवाल देखते हैं और दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा धातु अर्धचालक की तरह ट्रांजिस्टर का, ट्रांजिस्टर में प्रयोग होती है? तो जर्मेनियम। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बीस नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? किस रूप में किया जाता है? तो मंदक। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया गया है कि कुलिज नालिका का प्रयोग क्या उत्पन्न करने के लिए किया जाता है? तो क्या उत्पन्न करने के लिए किया जाता है? तो एक्स किरणें। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बाईस नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि ट्रांजिस्टर के संविचरण में किस धातु यानी वस्तु का प्रयोग होगा, होता है या होगा? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो सिलिकॉन। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे हम लोग सिलिकॉन क्या है, सिलिकॉन क्या है? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो सेमीकंडक्टर है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए चौबीस नंबर सवाल देखते हैं। यहाँ पे दिया गया है कि एक्स किरणें किसको पार नहीं कर सकती है? एक्स किरणें जो होती है वो किसको पार नहीं कर सकती है? तो अस्थि। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे पच्चीस नंबर सवाल देखते हैं। माइक्रोफोन का आविष्कार किससे, आविष्कारक किसे माना जाता है, किसने किया है माइक्रोफोन का आविष्कार? तो यानी क्या हो जाएगा इसका right answer? Graham Bell. तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
यहाँ पे टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो जे एल बेयर्ड। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। टेलीस्कोप का आविष्कारक किसे माना जाता है? किसे माना जाता है ये बात बतलाने हैं। तो क्या हो जाएगा इसका राइट? तो गैलीलियो का। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक किसे माना जाता है? तो किसे माना जाता है? तो न्यूटन को। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं एक जूल में कितने कैलोरी होते हैं? एक जूल में कितने कैलोरी होते हैं? तो 0.24 होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे तीस नंबर सवाल देखते हैं, वह उपकरण कौन सा है जिसमें समुद्र की गहराई को मापने के लिए ध्वनि तरंग का प्रयोग किया जाता है? तो कौन सी वो यानी उपकरण है? तो क्या हो जाएगा? यानी सोनार। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम लोग यानी इकतीस नंबर सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा संयंत्र प्रतिवर्ती धारा को एक दिश धारा में परिवर्तित करता है? तो कौन है वो? तो अल्टरनेटर। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम लोग बत्तीस नंबर सवाल देख लेते हैं। दिया गया है कि साइक्लोट्रॉन किसको त्वरित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो किसको प्रयुक्त करने के लिए किया जाता है? तो परमाणु। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे तैंतीस नंबर सवाल देखते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से किन भौतिक राशियों के समान विमीय सूत्र नहीं होते हैं? तो बल और दाब। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं थर्टी फोर नंबर सवाल और यहाँ पे देख सकते हैं, एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आ, आता है तब जहाज का स्तर होता है, कैसा स्तर होगा? थोड़ा ऊपर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग एक बीकर में पानी पर बर्फ तैर रही है, जब बर्फ पूर्णतः पिघल जाएगी तो बीकर में पानी का तल कैसा होगा? तो क्या हो जाएगा? उतना ही रहेगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे हम लोग छत्तीस नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है और उसमें जमने दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है, क्योंकि क्यों टूट जाती है? तो पानी जमने पर फैलता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए यहाँ पे हम लोग सैंतीस नंबर सवाल देखते हैं। पहाड़ी पर चढ़ता एक व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है क्योंकि, क्यों झुकता है? तो क्योंकि अस्तित्व बढ़ने के लिए। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो, यानी बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि यदि हम रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो जी का मान क्या होता है? तो कैसा होता है? तो बढ़ता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं बल गुणनफल है किसका, तो जो बल होता है वो किसका गुणनफल है ये बात बतलाने हैं। तो क्या हो जाएगा? द्रव्यमान और त्वरण का। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए चालीस नंबर सवाल देखते हैं और यहाँ पे दिया गया है कि शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का क्या होता है? तो समान त्वरण होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं एक लकड़ी के झूले पर बैठी स्थिति में झूला झूल रही है, तो उस लड़की के खड़े हो जाने पर दोनों का आवर्त काल कैसा होगा? तो ये बात लाना है, तो यानी क्या हो जाएगा? यानी कम हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं यदि किसी वस्तु का वेग दुगुना कर दिया जाएगा तो क्या होगा? तो उपरोक्त दोनों हो जाएगा, यानी वेग दुगुना हो जाएगा और गति हो जाए चार गुनी हो जाएगी। चलिए निम्नलिखित में निम्नलिखित में सदिश राशि है, सदिश राशि इसमें से ढूंढना है तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो वेग है। और यहाँ पे देख सकते हैं न्यूटन की गति का प्रथम नियम कहलाता है। प्रथम नियम क्या कहलाता है? तो क्या हो जाएगा? जड़त्व का नियम। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दो वेक्टर जिनका मान अलग है कौन है या क्या होते हैं? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? उनका परिणाम शून्य नहीं हो सकता है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फोर्टी सिक्स नंबर सवाल देखते हैं। बर्फ पर स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ने पर बर्फ का गलनांक क्या हो जाता है? तो घट जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम लोग देखते हैं जब कोई नाव नदी के समुद्र में प्रवेश करती है तो जब कोई नाव नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तो क्या होता है? थोड़ी ऊपर की ओर उठ जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और निम्नलिखित में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं है? किसमें नहीं है? तो क्या हो जाएगा? खींचा हुआ धनुष। चलिए जब एक चल वस्तु की गति दुगुनी हो जाती है तो गतिज ऊर्जा कैसी होती है? तो ये बात बतलाने है तो क्या हो जाएगा, यानी दुगुनी हो जाती है। चलिए लास्ट सवाल देखते हैं। जब दूध को बिलोया जाता है तो उसमें मक्खन अलग हो जाता है, इसका कारण क्या है? तो क्या कारण है? तो केंद्र प्रसारी बल। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थे पचास सवाल। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।